राजस्थान बीजेपी में पहली बार मुख्यमंत्री को लेकर असमंजस, पीएम आवास पर चार घंटे हुआ मंथन। राजस्थान में विधानसभा चुनावों का रिजल्ट घोषित हुए तीन दिन हो चुके हैं, लेकिन अब तक मुख्यमंत्री को लेकर असमंजस बरकरार है और अभी तक bjp विधायक दल की बैठक और सीएम के नाम को लेकर कोई फैसला नहीं हो पाया है। दिल्ली से लेकर जयपुर तक इस मुद्दे पर अंदरखाने बैठकें और मंथन चल रहा है। मंगलवार शाम को प्रधानमंत्री आवास पर अमित शाह और जेपी नड्डा के बीच चार घंटे बैठक चली। bjp नेता जल्द राजस्थान सीएम के नाम पर फैसला होने का दावा कर रहे हैं। राजस्थान बीजेपी में यह पहला मौका है जो मुख्यमंत्री को लेकर यह असमंजस बना हुआ है। इससे पहले कभी ऐसा नहीं हुआ। bjp मुख्यमंत्री का चेहरा घोषित करके ही चुनाव लड़ती रही है, इसलिए कभी नतीजे आने के बाद असमंजस नहीं हुआ। पहले भैरव सिंह शेखावत bjp के सीएम चेहरे हुआ करते थे। 2003, 2008, 2013 और 2018 के विधानसभा चुनाव में वसुंधरा राजे पहले से सीएम चेहरा घोषित थी, इसलिए असमंजस नहीं हुआ। राजस्थान सीएम को लेकर दिल्ली तक हलचल शुरू हो गई है। इसे लेकर bjp के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने मंगलवार शाम पीएम narendra modi से मुख्यमंत्री चयन को लेकर चर्चा की थी। पीएम से नड्डा की इस मुलाकात के बाद अब राजस्थान सीएम पर फैसले की प्रक्रिया अब आगे बढ़ने की संभावना है। इस मुलाकात के बाद ऐसा माना जा रहा है कि bjp बुधवार को विधायक दल की बैठक बुलाने की तारीख का ऐलान कर सकती है। वहीं मंगलवार को मिलने आए विधायकों को भी उनके क्षेत्र में जाकर एक्टिव रहने के लिए कह दिया गया है। संगठन की ओर से मैसेज पहुंचाया गया है कि जब भी बैठक होगी आपको जयपुर बुला लिया जाएगा।